दर एंदी में पूरे इन्विस्टिकेशन के दोरान अभी तक हमने तीन आरुपियों को हमने गिरफ्तार किया है उन तीन आरुपियों के नाम है जमील एमद शेक गोविन सिंग आशिश कुमा सिंग यह तीनों भी रहने वाले इलाबाद यूपी के हैं इनकी मोडस ऑपरेंडी ऐसी है कि यह जहां पर यह लोग जाते हैं ATM में से पैसे निकालने के लिए वहां से उनसे प्यार महबबत में बात करके तोड़ा फसा के उनका पिन देखते हैं और जो काड रहता है वो काड स्कीमर के ज़्वारा वो उसको स्वाइप करके उसका का जो डेटा रहता है वो चोरी किया जात से सॉफ्ट्वेर जो उनके पास में है उस डेटा से वो डेटा क्लोन करके नए काड बना के दूसरे एटियम से पैसे निकाल के इस तरीके से ये उसकी सब चीजों का अंजाम देते हैं आज तक तीन आरूपियों को गिरफतार किया है और तीन आरूपियों के पास है एक डेट स्किमर, एक डेटा राइटर, लैप्टॉप और 20,000 रुपए अभी तक हमने बरामत किये हैं और साथी अभी तक 414 लोगों का डेटा इंफोर्मेशन उनके लैप्टॉप में पाया गया है अभी हम लोग ये 414 लोगों को हम लोग इनफोर्मेशन जो मिली है उनको हम लोग क अभी इन्वेस्टिकेशन जारी है इन तीनों को अरेस्ट किया है उनकी PC अभी तक 27 थारिक तक है उनके काप बैग्राउंड है अभी तक इनोंने कहां का ओफेंसेस किये हैं कहां का गुलेदाकल हुए इनके खिलाफ में इसकी पूरी चान्बीन चालने है सर इस्कीमर जो क्या यूटेम के बास ही लगाते थे या काट लेके पर यह इनके पास में रहता हुए तर यह पहला मामला जो दैसर वाला ही दर्ज हुआ था क्या आनपाइले मीदा मामले नहीं दैसर से इन्होंने दैसर से इन जो कंप्लेनंट है उन्होंने 10,000 रुपे नि पानपड़ा में शील्ड डाइगर में काफी एटियम सेंटर से वहां से उन्होंने उसके पैसे वहां से उनके अकाउंट से निकाले गये हैं और ऐसे काफी सारे जगह एटियम जहां पे राइगर्ड है अलग अलग जगह से उन्होंने वो कार्ड में से पैसे उन्होंने नि